हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel NS coaching में स्वागत है और आज हम सीखने वाले हैं साधारण ब्याज निकालना। तो चलिए हम video शुरू करते हैं। सबसे पहले जब भी हमको साधारण ब्याज निकालना होगा तब हमको मूलधन दिया होगा। हमको यहाँ पे मूलधन दे रखा है बारह हज़ार रुपये, दर दे रखी है दस परसेंट वार्षिक और समय यानी कि टाइम दे रखा है दो वर्ष, यानी कि हमको बारह हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक की दर से दो वर्ष का हमें क्या निकालना है, साधारण ब्याज यानी कि simpleinterest निकालना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, साधारण ब्याज का यहाँ पे फॉर्मूला लगा लेते हैं। साधारण ब्याज, ठीक है, जितना इसका साधारण नाम है उतना ही सिंपल इसका फॉर्मूला भी है। फॉर्मूला होता है आपके साधारण ब्याज का मूलधन इंटू दर इंटू समय और बट्टे में आपको क्या लिखना है, सौ। ठीक है, यानी कि मूलधन दर और समय का गुणा करके आपको क्या लिखना है, बट्टे में सौ लिखना है। यहाँ पे हम देखेंगे हमारा मूलधन कितना है, तो मूलधन बारह हज़ार रुपये है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ बारह हज़ार रुपये इंटू दर कितनी है हमारी, तो दर दस परसेंट है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ दस परसेंट इंटू समय हमारा दो वर्ष है, तो यहाँ पे दो लिख लेता हूँ और बट्टे में मैं कितना लिख लूँगा, यहाँ पे सौ लिख लेंगे। ठीक है, अब यहाँ से हम देखेंगे कि ये जो बट्टे में आपके दो जीरो हैं और ऊपर भी आपके जीरो तो कट जाएंगे, तो ये जीरो से ये जीरो कट गया और इस जीरो से ये जीरो कट गया। अब बाकी जो बच रहे हैं उनको हम गुणा करके लिख लेंगे, तो दो का दस से गुणा करेंगे कितने हो जाएंगे हमारे बीस, और बीस को जब हम एक सौ बीस से गुणा करेंगे, यानी कि अब एक सौ बीस को हम वापस किससे गुणा करना है, बीस से गुणा करना है, तो दोनों तरफ दो जीरो है, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ दो जीरो, पीछे बचा बारह और दो, इनका भी गुणा कर लेंगे तो बारह दूना कितने हो गए चौबीस, यानी कि हमारा ब्याज कितना हो गया यहाँ पे चौबीस सौ रुपये। बारह हज़ार रुपये का दस परसेंट वार्षिक की दर से दो वर्ष का ब्याज क्या हो जाएगा, चौबीस सौ रुपये हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं। एक और क्वेश्चन के माध्यम से इसको समझते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, हमको क्या निकालना है, साधारण ब्याज निकालना है। तो फॉर्मूला ऊपर आपको पता लग ही गया होगा कि मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ होता है। यहाँ पे मूलधन आपको पंद्रह हज़ार रुपये दे रखा है, दर आपको पाँच परसेंट वार्षिक दे रखी है और समय आपको एक वर्ष छः माह दे रखा है। यहाँ पे जो आपको समय दे रखा है वो वर्ष और माह में दे रखा है, तो इसको हम क्या करेंगे, पहले वर्ष में बदलेंगे। और वर्ष में आपको कैसे बदलना है, तो एक साल तो आपका पूरा है तो उसको आपको कुछ बदलना नहीं है, और इस छः माह को जब हम साल में बदलेंगे तो हम बट्टे में क्या लिख देंगे, बारह लिख देंगे। क्यों लिखेंगे, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। तो इस तरह से हम लिख लेंगे, एक साल हमारा पूरा है उसको हम जैसे लिख लेंगे, और जो छः माह है उसको हम साल में बदलेंगे तो हम छः के बट्टे में बारह लिख देंगे। यहाँ से आप देखेंगे कि छः और बारह एक ही पाड़े से कट रहे थे, इनको काट भी सकते हैं हम, छः कम छः और छः दूना बारह। ठीक है, अब हम इसको, ये हमारी मिश्र बिन आ गई, इसको हम सही बिन में बदल लेंगे। तो दो का एक से गुणा करेंगे तो दो एकम दो और एक जोड़ देंगे तो तीन बट्टा दो वर्ष हो गया हमारे। हमारे पास में अब वर्ष में कितना आ गया, तीन बट्टा दो वर्ष आ गया, एक वर्ष और छः माह को जब हमने वर्ष में बदला तो। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको बदल देंगे। उसके बाद में वापस साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगा लेंगे। साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, मूलधन, तो मूलधन हम यहाँ पर लिख लेंगे पंद्रह हज़ार रुपये इंटू दर, दर हमारी पाँच परसेंट वार्षिक है तो पाँच लिख लेंगे, इंटू समय, अब समय हमारे पास में तीन बट्टा दो वर्ष है तो तीन और बट्टे में कितने चले जाएंगे, दो चले जाएंगे, और वापस हम बट्टे में क्या लिखते हैं, तो वापस हम बट्टे में लिखते हैं सौ। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको लिख लेंगे। अब इसके बाद में जो कट रहा है हम उसको काट लेंगे, तो यहाँ से जो आपके दो जीरो हैं इन दो जीरो से ही आपकी दो जीरो कट जाएगी, और दो के पहाड़े से जब हम काटेंगे एक सौ पचास को तो ये कट जाएगा, तो दो के पहाड़े से यानी कि दो का जब हम भाग दे देंगे एक सौ पचास में तो हमारा कितना जाएगा, दो सात चौदह, यहाँ से एक बचेगा दो पंजे दस, यानी कि पिचहत्तर बार जाएगा। अब हमको पिचहत्तर को पाँच को और तीन को गुणा करना है तो हमारा ब्याज आ जाएगा। तो हम यहाँ पे गुणा कर लेते हैं पिचहत्तर इंटू पाँच इंटू तीन, तो गुणा करेंगे तो पाँच तिया कितने हो गए पंद्रह, और पंद्रह का जब पिचहत्तर से गुणा करेंगे तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर की पाँच हासिल की सात, और पंद्रह सात एक सौ पाँच और सात कितने हो गए एक सौ और बारह हो गए, यानी कि हमारा ब्याज कितना हो जाएगा ग्यारह सौ पच्चीस रुपये हो जाएगा जब हम पिचहत्तर और पाँच और तीन का गुणा करेंगे। तो इस तरह से हम मूलधन इंटू दर इंटू समय बटा सौ के माध्यम से क्या कर सकते हैं, साधारण ब्याज को ज्ञात कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये छोटा सा video आपको अच्छा लगा होगा, और video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।